हेलो दोस्तों, मैं आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं आपके अपने channel Indian Institute of Stock Market पर। मार्केट कंटिन्यूअसली नई तेजी करते चले जा रहा है और ऐसा बोलना भी पड़ रहा है क्यों, क्योंकि आपको दिखाई देगा कि यहाँ पे निफ्टी कंटिन्यूअस तेजी कर रही है। बहुत जल्द निफ्टी यहाँ से अब क्या करेगी, छब्बीस हजार के फिगर को टच कर देगी। तो उसी वक्त जब निफ्टी छब्बीस हजार को टच करने को जा रही है, अभी हाल रिसेंटली यहाँ पे तीन ipo आए थे और अब एक ipo और आ चुका है। ये ipo बिल्कुल अलोन ipo पड़ रहा है, यहाँ पर कोई इसके साथ में दूसरा ipo क्लेश नहीं हो रहा है और इनकी साइज भी बहुत ज्यादा छोटी है, जो कि इंडिकेट करेगी यहाँ पर अच्छे लिस्टिंग गेन की। मैं आपको ipo की वीडियो बनाने से पहले ही एक अच्छा खासा इंडिकेशन दे चुका हूं। अब बात यहाँ पे ये आ जाती है कि फिर भी हमको ipo अगर अच्छा है कि नहीं उसके बारे में डिटेल नॉलेज होना चाहिए। हम जिस कंपनी में अप्लाई कर रहे हैं या फिर हम अप्लाई करने के बारे में सोच रहे हैं या हम अप्लाई नहीं कर रहे हैं, हम अवॉइड कर रहे हैं, तो ऐसा क्यों कर रहे हैं, इसके पीछे का क्या कारण है और कंपनी क्या करती है, ये अपन जानेंगे। तो शुरू करते हैं। कंपनी का नाम है manba finance. अब ये क्या करने के लिए आई है, ये क्या करती है, तो आपको बता देता हूँ। कंपनी 1998 में स्टेब्लिश हुई थी और ये एकदम मिडिल क्लास पीपल को टारगेट करती है। इनका मेन जो फोकस है वो है two wheeler loan, three wheeler loan, जैसे कि इलेक्ट्रिक ऑटो हो गई, ईवी बाइक्स हो गई, ईवी स्कूटी हो गई, उनके लिए लोन प्रोवाइड करते हैं। साथ साथ ये पर्सनल लोन देते हैं और यूज्ड कार पर भी लोन देते हैं। अब बोले यूज्ड कार पर लोन का मतलब आसान भाषा में बता देता हूं। देखिए, एक आदमी जो कि एक कार लेने को अफोर्ड नहीं कर पा रहा है पर उसको गाड़ी की जरूरत तो है ही, तो वो क्या करता है, इनके पास जाता है, सेकेंड हैंड कार पर अगर लोन चाहिए होता है तो आपको manba finance लोन दे देता है। ये ओवरऑल सिनेरियो यहाँ पर आकर के बनता है। अच्छा, ये एनबीएफसी, एनबीएफसी का मतलब क्या है कि ये पब्लिक से पैसा नहीं लेती है। अगर ये पब्लिक से पैसा लेती भी है तो बॉन्ड्स के फॉर्म में, डिबेंचर्स के फॉर्म में लेती है और पहली बार अभी इक्विटी मार्केट में अपना कदम रख रही है थ्रू प्राइमरी मार्केट्स। अब यहाँ पे क्या कंडीशन होने वाली है, क्या चीजें हैं, तो सबसे पहले अपन समझ लेते हैं यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स की और क्या कंपनी जो इशू ला रही है वो पूरा फ्रेश इशू है कि नहीं, ये सब भी अपन चेक करते हैं। तो यहाँ पे आ जाते हैं फटाफट से। सबसे पहले यहाँ पे बात करेंगे ipo की डेट की। तो ये ipo ओपन है तेईस सितंबर से लगा के पच्चीस सितंबर के बीच। अगर आज आप लोगों को वीडियो मिल जाएगी तो आपके पास कल पूरा पूरा टाइम होगा आराम से विचार करने का कि you should apply और नॉट. मैं आपको एक चीज बता देता हूँ, यहाँ पे ठीक शाम को पांच बजे के पहले अपने को अप्लाई कर देना है। जब भी हम अप्लाई करने को जाते हैं तो लास्ट डेट जो होता है उसमें पांच बजे का शाम का कट ऑफ टाइमिंग होता है। तो उसके पहले अगर आप लोगों के पास मैंडेट आ जाता है तो आप डेफिनेटली वहां पर अपनी डिटेल फिल करके और अप्लाई कर सकते हैं। अब यहाँ पे देखिएगा नीचे प्राइस बैंड जो उसका रखा गया है एक सौ चौदह रुपए से एक सौ बीस रुपए। हमें एक सौ चौदह से कोई लेना देना नहीं है। अगर हमें अप्लाई करना होता है तो आपको सबको पता है, ये बहुत ही बेसिक क्राइटेरिया है, आपको कट ऑफ प्राइस स्टिक करनी पड़ती है, एक सौ बीस के ऊपर ही हम बाय कर पाते हैं। अब यहाँ पे लॉट साइज एक सौ पच्चीस का है, क्लियर कट इंडिकेशन है, यहाँ पे पंद्रह हजार रुपए आपको मिनिमम इन्वेस्ट करने पड़ेंगे अगर आप एक लॉट को बाय करने के लिए जा रहे हैं। अब यहाँ पे कंपनी जो मांग रही है टोटल इशू साइज जो है वो डेढ़ सौ करोड़ रुपए का और फ्रेश इशू भी कितना है, डेढ़ सौ करोड़। अच्छी बात है, कोई यहाँ पे ऑफर फॉर सेल नहीं है। इसका मतलब कंपनी को सिर्फ और सिर्फ मात्र डेढ़ सौ करोड़ रुपए चाहिए। अब मात्र डेढ़ सौ करोड़ रुपए क्यों बोल रहा हूं मैं, क्योंकि अगर आप बाकी ipo को देखोगे तो जो कोई साढ़े चार सौ करोड़ मांग रहा है, कोई सात सौ करोड़ मांग रहा है, कोई छह हजार करोड़ रुपए मांग रहा है, पर ये कंपनी मात्र यहाँ पे डेढ़ सौ करोड़ रुपए लेने के लिए आई है, जो कि इसको बहुत आसानी से मिल भी जाएंगे।
अब अपन यहाँ पे नीचे की साइड आ जाते हैं। पॉजिटिव पॉइंट यहाँ पे क्या निकल के आया कि पूरा का पूरा पैसा कंपनी की ग्रोथ में इस्तेमाल होने वाला है। कंपनी ने पैसा क्यों मांगा है? कंपनी ने वही अपने जनरल कॉर्पोरेट पर्पस के लिए, अपने मैनेजमेंट को आगे बढ़ाने के लिए, वर्किंग करने के लिए, वर्केक्स के लिए ही पैसा मांगा है। अब यहाँ पे आगे बढ़ जाते हैं। तारीख आप लोगों को मैं ऑलरेडी बता चुका हूँ, तेईस से पच्चीस सितंबर इसकी तारीख हो जाएगी। इसके अलावा जो है आपको अलॉटमेंट के बारे में पता चल जाएगा छब्बीस सितंबर को, और लिस्टिंग आ जाएगी अपनी तीस सितंबर की, यानी तीस सितंबर को इस मंथ के एंड में आपको पता चल जाएगा कि आपको क्या लिस्टिंग एंड आने वाला है। अभी उसके बारे में भी बात करेंगे, वो चीज का आपको थोड़ा सा वेट करना है। अभी यहाँ पे आ जाते हैं फटाफट जल्दी से इसके फाइनेंशियल्स को समझने के लिए कि यही सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है यहाँ पर जब हम बात करते हैं कि ये ipo कैसा परफॉर्म करेगा, ये टोटली डिपेंड करता है इसके finanace के ऊपर। अच्छा, एक और चीज मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ, अपन इसके एनपीए के बारे में भी एक जनरल डिस्कशन करेंगे। अब अपन आ जाते हैं इसके फाइनेंशियल्स पर। तो यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, आपको full year, full year, full year, तो पूरा फुल ईयर है। सीधा चलेंगे, कंपनी के दो चीज सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है, एक होता है रेवेन्यू, एक होता है प्रॉफिट आफ्टर टैक्स। तो पहले अपन इसको समझते हैं। देखिए, रेवेन्यू था एक सौ छह करोड़ रुपए का, बहुत छोटा रेवेन्यू है, कोई दिक्कत नहीं है। एक सौ छह करोड़ रुपए में से यहाँ पे नौ करोड़ रुपए का ही प्रॉफिट निकाल पा रहे हैं, मतलब यहाँ पे थोड़ी सी कमी है प्रॉफिट्स में। अगर परसेंटेज वाइज देखा जाए कि कितना परसेंटेज यहाँ पर पैट है, तो वो है लगभग लगभग नौ परसेंट के आसपास का यहाँ पे प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है। आगे की तरफ बढ़ेंगे, कंपनी ने ग्रोथ करी, एक साल के अंदर में कितना रेवेन्यू बढ़ा दिया अपना, यहाँ पे कंपनी ने लगभग लगभग पच्चीस छब्बीस करोड़ रुपए से अपना रेवेन्यू ग्रोथ कर लिया, पर प्रॉफिट भी उस रेशियो में ग्रो हुआ है, उससे ज्यादा ही बल्कि ग्रो हुआ है। अगर आप देखोगे प्रॉफिट आफ्टर टैक्स यहाँ पर, तो अब जो ग्रोथ निकल के आई है वो ग्यारह बारह परसेंट के आसपास की आई है। अगर हम इसको इससे कंपेयर करते हैं तो यहाँ पर हमको बारह परसेंट के आसपास की ग्रोथ नजर आती है, जो कि एक प्लस पॉइंट है। प्लस पॉइंट क्या है कि आपके मार्जिन बढ़ रहे हैं, यही चीज एक प्लस पॉइंट डिनोट करती है। अब आप देखिए, आपने यहाँ से एक फंडामेंटल कॉन्सेप्ट को सीखा। जब भी हम कंपनी को एनालिसिस करते हैं, हम यहाँ पे ये देखते हैं कि कंपनी के मार्जिन भी साथ में ग्रो हो रहे हैं क्या। आप जब किसी अदर कंपनी को जाके भी स्क्रीनर पे या किसी और वेबसाइट पे जाके जब फंडामेंटली एनालिसिस करने की कोशिश करोगे, तो हमेशा ये चीज का ध्यान रखना। आप देखोगे कि बड़ी-बड़ी कंपनी तेजी क्यों करती है, जो कोटक महिंद्रा बैंक में तेजी आई, जो एचडीएफसी बैंक में मल्टी ईयर तेजी आई। आज की बात नहीं कर रहा हूं मैं, अगर आपने कंपनी को दो हज़ार चौदह में स्टडी किया होता, दो हज़ार बारह में स्टडी किया होता, तो आपको वहां पे ऐसे ही कुछ finanace नजर आते। ये चीज बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। अब आगे की तरफ बढ़ते हैं, यहाँ पे जब एक और बार आगे की तरफ बढ़े तो यहाँ पे रेवेन्यू में बहुत तगड़ी ग्रोथ आई। यहाँ पे प्रॉफिट देखेंगे, प्रॉफिट सीधा सीधा उन्होंने क्या कर दिया, डबल कर दिया। और अगर अब आप परसेंटेज निकालने जाओगे तो यहाँ पे लगभग लगभग पंद्रह परसेंट सोलह परसेंट के आसपास का निकल करके आएगा। तो ये चीज बहुत बढ़िया है कि यहाँ पे प्रॉफिट आफ्टर टैक्स बढ़ रहा है। नीचे बात कर लेते हैं यहाँ पे रिजर्व की, तो रिजर्व में भी जो है अच्छी ग्रोथ यहाँ पे दिखाई दे रही है। बोरोइंग की बात यहाँ पे नहीं करेंगे, क्यों नहीं करेंगे, क्योंकि कोई से भी finanace की कंपनी होती है तो बोरोइंग कहाँ से उठाती है, वो बोरोइंग उठाती है कि नॉर्मल पब्लिक से। अब वो पब्लिक की बोरोइंग होगी, वो पब्लिक की बोरोइंग को तो वो आगे बढ़ाएंगे थ्रू डिबेंचर्स, थ्रू इक्विटी। तो ये सारे सिनेरियो को आपको ध्यान रख करके चलना होता है, इसलिए यहाँ पे बोरोइंग एनबीएफसी के केस में इंपॉर्टेंट नहीं हो जाती है। तो बोले इंपॉर्टेंट क्या हो जाता है, इंपॉर्टेंट हो जाता है यहाँ पे एनपीए कि आपकी नॉन परफॉर्मिंग एसेट पर साल की कितनी आ रही है।
इनका जो एनपीए है वो लगभग लगभग तीन परसेंट के आसपास का एनपीए है, जबकि यही आप बजाज हाउसिंग फाइनेंस का देखते हैं तो वहां पे उनका एनपीए एक परसेंट से कम का था। तो इनका तीन परसेंट का जो एनपीए है ना, वही इनके लिए बस नेगेटिव पॉइंट है, उनको उसको ही कंट्रोल करना है। अब यहाँ पे जो है एनपीए आएगा भी सही, क्यों आएगा? क्योंकि आप लोन किनको बांट रहे हो, टू व्हीलर थ्री व्हीलर वालों को, इसके अलावा यूज्ड कार वालों को। तो आपकी जो टारगेट ऑडियंस है वो कौन सी वाली है? या तो आपका नुकसान होगा तो एक बार में बहुत बड़ा वाला होता है, जो कैटेगरी होती है वो हाई कैटेगरी होती है, जैसे हम बात करें नीरव मोदी वाली या फिर विजय माल्या वाली, तो वो जब एक बार में डिफॉल्ट करते हैं तो वो बड़ा डिफॉल्ट करते हैं, तो वहां पे अमाउंट भी बहुत बड़ा होता है, इसलिए वहां पे एकदम एनपीए बढ़ के आते हैं। पर यहाँ पे क्या है, छोटा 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 एनपीए है, छोटे छोटी छोटी पब्लिक ने नहीं चुकाया, इसलिए यहाँ पर तीन परसेंट का एक कंटिन्यूस एनपीए बना हुआ है। अब इसमें कोई दिक्कत नहीं है कि अगर इन्होंने सही तरीके से आगे चल के कंट्रोल किया, लोन देख दाख के संभल के दिया, तो बहुत जल्दी ये इसको तीन परसेंट से कम कर देंगे। अच्छा, एनपीए को कम करने का एक ही सॉल्यूशन होता है कि आपको लोन और ज्यादा बांटना पड़ेगा। आप जितना ज्यादा लोन देते चले जाओगे एग्रेसिवली, उतना अगर आपका लोन लोट लोट के वापस आने लगा तो आप देखोगे कि यहाँ पर जो नहीं आ रहा था वो उतना को उतना ही बना हुआ है, तो परसेंटेज कम हो जाएगा। एक्चुअली में अमाउंट तो बढ़ रहा होगा पर परसेंटेज वाइज वो अमाउंट कम हो जाएगा और इसलिए यहाँ पर एनपीए आपको घटता नजर आ जाएगा। अब यहाँ से आगे की तरफ बढ़ते हैं और सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट पर आ जाते हैं कि यहाँ पे हमें अप्लाई करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए। मैं मेरी अपने आप की बात करके चल लेता हूं। यहाँ पर डेफिनेटली अगर मैं लिस्टिंग गेन की बात करूंगा कि आपको क्या लिस्टिंग गेन नजर आते हैं, तो मैं लगभग लगभग इसमें, क्योंकि ये एकमात्र ipo है और सिर्फ डेढ़ सौ करोड़ रुपए मांग रहा है, यहाँ पे ओवर सब्सक्रिप्शन तो जाना ही है, इसमें कोई डाउट की बात है ही नहीं। जब बड़े बड़े ipo में ओवर सब्सक्रिप्शन जा रहा है तो, तो छोटा सा ipo है, तो यहाँ पे सौ गुना के ऊपर का ओवर सब्सक्रिप्शन जाना कोई बड़ी चीज नहीं आएगी। मतलब इन्होंने डेढ़ सौ करोड़ रुपए मांगे तो इनको बहुत इजीली चौदह सौ करोड़ से ऊपर तो हाथ में मिल जाएंगे। फिर इनको छांटना होगा कि उसमें से हम किसका पैसा ले और किसको वापस कर दें। अगर आपकी किस्मत जोरदार होगी तो हो सकता है आपसे पैसा ले लें। अब ये तो आ गई पहला पॉइंट। अब दूसरा पॉइंट यहाँ पर ये आ जाता है कि अगर मैं इस ipo को अप्लाई कर रहा हूं तो यहाँ पर मैं कितना लिस्टिंग गेन एक्सपेक्ट करके चल सकता हूं। तो देखिए, जो मेरा अंदाजा है लगभग लगभग मैं जो सोच करके चलता हूं थर्टी से लगा करके फोर्टी परसेंट के बीच का लिस्टिंग गेन बनेगा, क्योंकि यहाँ पे बैंकिंग सेक्टर काफी गजब की तेजी कर रहा है, इसलिए अपन इस वाले कैटेगरी में इसको रख करके चलते हैं। बोले इससे ज्यादा बन सकता है, डेफिनेटली इससे ज्यादा की संभावना भी होगी। ये टोटली डिपेंड करेगा यहाँ पर कि ये कितना ओवर सब्सक्राइब हो जाता है। अगर ज्यादा और ज्यादा ओवर सब्सक्राइब हो जाएगा, अपन यहाँ पे टेन टाइम्स ओवर सब्सक्रिप्शन लेके चल रहे हैं, अगर उससे भी ज्यादा ओवर सब्सक्रिप्शन हो जाता है तो डेफिनेटली यहाँ पे लिस्टिंग गेन बढ़ते नजर आएंगे। ये हो जाता है ओवरऑल सिनेरियो जब हम बात करते हैं यहाँ पर manba finance की। I hope आप लोगों को समझ में आया होगा कि कैसे एक ipo का एनालिसिस किया जाता है, जो कि एक एनबीएफसी होता है, जहां पे हम मेन फिगर को लेके चलते हैं उसके finanace और उसका एनपीए, और साथ साथ में हम ओवरऑल ब्रॉड कैटेगरी में देखने की कोशिश करते हैं कि ये कंपनी क्या कर रही है, किस हिसाब से वर्किंग कर रही है और क्या इसकी मेथड्स होती है। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, और अगर आप लोगों का ipo लगता है तो डेफिनेटली इस वाले वीडियो के नीचे आके कमेंट कीजिएगा कि आपका ipo लगा कि नहीं लगा। इसके अलावा अगर आप लोगों ने अभी तक अपना डीमैट अकाउंट नहीं खोला है तो डिस्क्रिप्शन के नीचे आपको लिंक मिल जाएगा, आप जाके अपना डीमैट अकाउंट ओपन करा सकते हैं। तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।